ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। Srimad Bhagavatam तीसरा कैंटो 12वां अध्याय और 42वां श्लोक। तो हम चर्चा कर रहे थे कि ब्रह्मा जी ने किस प्रकार से क्रिएशन करी और उनके मुख से किसी प्रकार सब कैसे यज्ञ की अग्नि निकली। उसके पहले हमने सुना कैसे सारे वेद निकले, पुराण निकले, उसकी सृष्टि हुई, वो सारी चीज़ें निकले। पांचवा वेद हमने सुना, चार वेद और पांचवा वेद पुराण के बारे में हमने सुना। उसके बाद शिक्षा, दान, तपस्या, सत्य, धर्म के चार पिलर हैं हमने सुना, और इनको सीखने के लिए चार आश्रम हैं। ये आश्रम ब्रह्मा जी ने क्रिएट करे। ओके। सावित्रम प्रजापत्यम चा ब्राह्मम चाथ बृहतथा वार्ता संचयाशालीन शिलोच्छ इति वै गृहे। तत्पश्चात द्विजों के लिए यज्ञ पवीत संस्कार का सूत्रपात हुआ। तो ब्राह्मण द्विज, हम सुनते हैं द्विज जिसका दो बार जन्म हुआ हो। एक बार तो माँ के कोख से जन्म होता है और हम देखते हैं जब हमारी दीक्षा होती है तब हमारा एक और जन्म होता है। तो उसके बाद में एक और जन्म होता है, हाँ, जिसको हम यज्ञ जन्म कहते हैं। यज्ञ पवित्र संस्कार, तो यज्ञ के थ्रू तो जिसमें जनेऊ दिया जाता है, ब्राह्मण फॉर्मली किसी को बनाया जाता है। तो इस प्रकार से मल्टीपल जन्म पॉसिबल हैं। जो हमें माँ की कोख से जन्म मिलता है वो जन्म जो है देखा जाए तो वो जन्म इतना महत्वपूर्ण नहीं है जितने कि ये जन्म है, क्योंकि वो जन्म तो हर किसी को मिल रहा है। जो लोग हरिनाम की महत्वता को नहीं जानते हैं, जीवन के मूल्य को नहीं समझते हैं, वो उनको भी जन्म मिलता है। मनुष्य जन्म कईयों को मिल जाता है जो कि जानवरों की तरह हम जीते हैं, लेकिन उनमें से बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो अपने जन्म को सार्थक करते हैं और अल्टीमेटली वो नेक्स्ट जन्म यानी कि हरिनाम दीक्षा ले पाते हैं। नाम में उन्हें दीक्षा मिलती है और फिर उन्हें कुछ लोगों को ब्राह्मण दीक्षा मिलती है। तो वही बता रहे हैं कि तत्पश्चात द्विजों के लिए यज्ञ पवित्र संस्कार का सूत्रपात हुआ और उसी के साथ वेदों की स्वीकृति के कम से कम एक वर्ष के बाद, एक वर्ष बाद तक पालन किए जाने वाले नियम बनाए गए। तो जितना भी वैदिक साहित्य है उसमें बहुत सारे नियम बताए गए हैं। कई बार लोग नियमों से डरते हैं और इसीलिए इस्कॉन में नहीं आते हैं। देखिए, ध्यान रखिए, सस्ती वस्तुएं हर जगह मिलती हैं, लेकिन कहते हैं ना कि महंगा रोए एक बार और सस्ता रोए बार बार। इन जगहों में जाकर धोखा खाना और फिर नीचे गिरना, फिर ऊपर उठना, फिर किसी से धोखा खाना। तो जो भी व्यक्ति आपको कह रहा है कि आप अपने जीवन में कोई परिवर्तन मत कीजिए, जो खा रहे हो खाते रहिए, जो पहन रहे हो पहनते रहिए, कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है, हाँ, और लेकिन हम आपको धार्मिक बना देंगे यदि आप आके कुछ ऐसा कर लो, हमारे पास आ जाओ, हाँ, हमारे से दीक्षा ले लो या हमारे से मंत्र ले लो या हमारे पास हमारी कथा सुन लो, और कुछ करने की जरूरत नहीं है। वास्तव में धर्म क्या है? जो शास्त्र के अनुसार पढ़ाया जाए, बताया जाए। तो सबसे पहले सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि गुरु वही है जो शास्त्रों के अनुसार पढ़ाए सुनाए। शास्त्रों का निचोड़ हम सुनते हैं वेदांत सूत्र, और उसके ऊपर जो है उसकी एक्सप्लेनेशन हम सुनते हैं Srimad Bhagavatam में। तो Srimad Bhagavatam सारे शास्त्रों का निचोड़ है। जो Srimad Bhagavatam और भगवद गीता के अनुसार से नहीं बता रहा है तो वास्तविक ज्ञान नहीं दे रहा है आपको। इसलिए कई सारे कई तब धर्म आ गए हैं संसार में, जो कि because हमारे अंदर इतनी एबिलिटी, कैपेसिटी, will नहीं है कि हम नियमों का पालन ठीक से करें, तो हम इन सस्ते गुरुओं के चक्कर में पड़ जाते हैं। और हम डरते हैं, अरे यहाँ पे आने के तो ये बंद हो जाएगा, यहाँ पे आएंगे तो ये बंद हो जाएगा, तो हम बड़ा घबराते हैं उन चीज़ों से। लेकिन ऐसे तो फिर अगर कोई बोले कि अगर तुम्हें इंजीनियरिंग करनी है और कोई कहे नहीं इंजीनियरिंग करनी है तो रात को 4 घंटे तक पढ़ना पड़ेगा, अरे हाँ ये पढ़े, सीए करनी है तो इसमें 8 घंटे पढ़ना पड़ेगा, ये करना डॉक्टर करना है तो 12 साल पढ़ना पड़ेगा, तो फिर आप करेंगे क्या? फिर तो आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। तो आप कुछ करना ही नहीं चाहते हैं, तो फिर क्या करा जा सकता है? कुछ भी पाने के लिए संसार में मेहनत करनी पड़ती है, तो क्या भगवान को पाने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ेगी? इसलिए सारे वैदिक जो हमारे शास्त्र हैं उनमें रीति रिवाज नियम बनाए गए। ये नियम मुश्किल नहीं है वास्तव में। यदि हम भक्तों के संग में रहते हैं तो आप देखेंगे कि नियम बड़ी आसानी से बच्चा भी पालन करता है। हमारे छोटे छोटे बच्चे 2 साल, 3 साल, 4-5 साल के बच्चे भी इन नियमों का पालन अपने आप करते हैं। हम देखते हैं कई बार उनको बाहर वाले लोग उकसाते हैं कि तुम ये खा लो, तुम वो खा लो, वो अपने आप ही मना करते हैं। That means जब एक छोटा सा बच्चा इसको स्वाभाविक रूप से कर सकता है तो बड़े क्यों नहीं कर सकते? हाँ, हमारे पास बच्चे भी हैं, हमारे पास बूढ़े भी हैं, शादीशुदा भी हैं, नॉन मतलब मैरिड लोग भी हैं, व्यवसाय करने वाले भी हैं, नौकरी करने वाले भी हैं, मतलब हर तरह के लोग हैं और इसका पालन कर रहे हैं। हाँ, तो ये यहाँ बता रहे हैं कि ब्रह्मा जी ने उसके बाद धीरे धीरे ये सारे नियमों का बनाया। यौन जीवन से पूर्ण विरक्ति के नियम, अब सारे नियमों के बारे में बता रहे हैं। वैदिक आदेशों के अनुसार वृत्तियां, गृहस्थ जीव के जीवन के विविध पेशेवर कर्तव्य, पर्याप्त अन्नों को बीन कर एवं किसी का सहयोग किए बिना जीविका चलाने की विधि का सूत्रपात हुआ। यानी कि सारी विधियां बनाई गई हर किसी के लिए। यानी कि अगर आप गृहस्थ हैं तो स्त्री पुरुष का संबंध बनाया जा सकता है आपस में ही, दूसरे के साथ नहीं, उसके भी कुछ नियम हैं। अगर आप गृहस्थ नहीं हैं, माना ब्रह्मचारी हैं, तो बिल्कुल स्त्री से संबंध बिल्कुल निषेध है। केवल गृहस्थ जीवन, वानप्रस्थ में भी निषेध है, संन्यास में भी निषेध है, केवल गृहस्थ जीवन में अलाउड है। उसके बाद गृहस्थ जीवन में जी रहे हैं तो किस प्रकार का आप पेशा कर सकते हैं, कितना आपको दान देना चाहिए, कैसे आपको कर्म करने चाहिए, कैसे परिवार का पालन करना चाहिए, एक ब्रह्मचारी को कैसे जीना चाहिए, कैसे जब आदमी संन्यास ले ले तो बिना किसी के सहारे से जीवन जीना चाहिए। तो ये सारे नियम जो हैं शास्त्रों में बताए गए हैं। हम सुनते हैं Srimad Bhagavatam में नारद मुनि युधिष्ठिर महाराज को सारे आश्रमों के बारे में जानकारी देते हैं। बहुत ही डिटेल में हम इसको पढ़ेंगे जब हम भागवतम में पढ़ेंगे कि किस प्रकार से ब्रह्मचारी के बारे में क्या नियम है, ये गृहस्थ के क्या नियम, सारे नियम नारद मुनि युधिष्ठिर महाराज को बताते हैं। तो इन सारे नियमों को बनाया गया।
वैखानसा वालखिल्य औदुम्बरा फेनपा वने न्यासे कुटी चका पूर्वम ब्रह्मेद हंसा निष्क्रियो। वानप्रस्थ जीवन के चार विभाग हैं। वैखानस, वाल, खिल्य, औदुम्बर तथा फेनप। संन्यास आश्रम के चार विभाग हैं। कुटीचक, ब्रह्मोद, हंस तथा निष्क्रिय, सभी ब्रह्मा से प्रकट हुए। तो ये बड़ी डिटेल है, हमें तो आज की डेट में किसी को यही नहीं पता कि वर्णाश्रम आश्रम क्या है, चार आश्रम क्या है, यही किसी को नहीं पता है। ब्रह्मचार्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। तो इसमें व्यक्ति को ग्रेजुअली शिफ्ट करना होता है। हर व्यक्ति पहले ब्रह्मचारी होता है, आजकल ब्रह्मचारी रहे नहीं है क्योंकि छोटी उम्र में ही बहुत कुछ हो जाता है। तो पहले 25 साल तक ब्रह्मचारी रहा जाता था, उसके बाद गृहस्थ आश्रम में आ सकते हैं। जो ब्रह्मचारी आजीवन ब्रह्मचारी नहीं बनना चाहते हैं वो गृहस्थ आश्रम में आ सकते हैं। और फिर वानप्रस्थ, वानप्रस्थ में हम लोग पारिवारिक जिम्मेदारियों से अपने आप को फ्री करके भगवान की भक्ति में लग जाते हैं, टोटली लग जाते हैं। लग तो पहले जाते हैं, उसके बाद जिम्मेदारियों को सौंप देते हैं अपने पुत्रों पे, बाकी संतानों पे, और टोटली भगवान की भक्ति में लग जाते हैं। लगभग ऐसा बताते हैं कि 50 साल में ऐसा कर देना चाहिए, जब आदमी की उम्र 100 साल की हुआ करती थी। और 75 साल में उसको संन्यास लेना चाहिए, यानी कि 75 साल की आयु में तो उसको टोटली अपनी पत्नी से भी अलग। बट ऐसा बताते हैं कि कलयुग में संन्यास आश्रम निषेध है क्योंकि बहुत ही रेयर है, मतलब it's not for all. तो लेकिन वानप्रस्थ तो सबके लिए, यानी कि एक उम्र के बाद सबको टोटली 24 घंटे भगवान की सेवा में लग जाना चाहिए। इससे पहले जब आपके बच्चे हैं, बीवी है, तो आप ये सारे घर के काम करेंगे, जॉब करेंगे, बिजनेस करेंगे, साथ साथ भक्ति करेंगे। लेकिन एक पर्टिकुलर एज के बाद, जैसा कि 50 साल बताया गया, उसके बाद आप टोटली भगवान की सेवा में लग जाएंगे। लेकिन हम देखते हैं बड़ा मुश्किल होता जा रहा है इसको करना भी आजकल, क्योंकि हम लोगों ने बहुत फैलावट कर ली है, बहुत फैला लिया है मामला। तो हमें ये लगता है कि अभी तो नहीं हुआ है, अभी सब कुछ सेटल नहीं हुआ है, इसमें समय लगेगा, फिर शादी है, बच्चों के बच्चे हैं, फिर बहुत कुछ है। तो हम काइंड ऑफ उसमें से कभी निकल ही नहीं पाते और अचानक से एक दिन हमारा जीवन का अंत हो जाता है। तो उससे बचने के लिए मानव समाज में ये कुछ नियम बनाए गए हैं। यदि हम इसके हिसाब से जिएंगे जैसे कि जिया करते थे लोग, तो हम परम उद्देश्य को प्राप्त करेंगे। तो ये चार वानप्रस्थ आश्रम के बारे में भी, वानप्रस्थ के अंदर भी चार विभाग हैं और संन्यास के अंदर भी चार विभाग हैं। आन्वीक्षिकी त्रयी वार्ता दंडनीति तथा एव च एवं व्याहृतया च आसन प्रणव ही अस्य देहत। तर्कशास्त्र विज्ञान, जीवन के वैदिक लक्ष्य, कानून तथा व्यवस्था, आचार संहिता तथा भू भुव स्व नामक विख्यात मंत्र, ये सब ब्रह्मा के मुख से प्रकट हुए और उनके हृदय से प्रणव ओंकार प्रकट हुआ।
तो वास्तव में आप सच्चाई तो ये है, इसका मतलब ये नहीं कि ब्रह्मा जी ने इन सब की क्रिएशन करी। जैसे आप सुनेंगे कि ब्रह्मा जी से वराह देव निकले, उनकी नासिका से वराह देव निकले। कोई कहेगा जी भगवान के सोर्स तो ब्रह्मा जी हो गए, ब्रह्मा जी के थ्रू प्रकट हुए। जैसे अभी हमने चर्चा करी शिव जी ब्रह्मा जी के थ्रू प्रकट हुए, इसका मतलब ये नहीं कि शिव जी ब्रह्मा के अधीन हो गए वास्तव में। तो इसी तरह से ओंकार ब्रह्मा जी से निकला, तो ओंकार तो भगवान का रिप्रेजेंटेटिव, भगवान बोलते हैं भगवद गीता में ही कि मैं ओंकार हूँ, मेरा वाणी में मैं ओंकार हूँ। तो इस प्रकार से ओंकार भगवान को ही रिप्रेजेंट करता है। तो ओंकार के क्रिएटर नहीं है ब्रह्मा, लेकिन ब्रह्मा जो है हर चीज को मैनिफेस्ट कर रहे हैं, सामान इकट्ठा कर रहे हैं सृष्टि की रचना के लिए। ये सामान दिया गया भगवान के द्वारा है, लेकिन सामान को प्रस्तुत कर रहे हैं हमारे सामने ब्रह्मा जी, और उनका मिश्रण कर रहे हैं। तो उन्होंने क्या बनाया? तर्कशास्त्र बनाया, जीवन के वैदिक लक्ष्य क्या है, कानून क्या है, व्यवस्था क्या है, मनु संहिता इत्यादि। यानी कि कानून व्यवस्था भी ब्रह्मा जी ने हमें दी है। ऑल्दो हम लोग ब्रह्मा जी की कानून व्यवस्था को मानते नहीं है, हम लोग अपने देश के कानून व्यवस्था को मानते हैं, लेकिन हमें इन कानून व्यवस्था को समझना पड़ेगा, क्योंकि जब यमराज के सामने हम जाएंगे तो कोई नहीं मानेगा कि अच्छा तुम भारत में थे क्या, अच्छा भारत में थे तो गाय को काटना अलाउड नहीं है, हाँ तुम यूएस से आए हो, अच्छा यूएस में तो गाय काटना अलाउड है, तो तुम्हारे पर पाप नहीं चलेगा। अब ब्रह्मा जी के यहाँ पे आपके देश के नियम नहीं चलेंगे, वहाँ पर भगवान के बनाए नियम चलेंगे। इसलिए ब्रह्मा जी ने कानून व्यवस्था बना रखी है, आचार संहिता बना रखी है। तो ये सारे ओम भूवा हम गायत्री मंत्र सुनते हैं, ये मंत्र प्रकट हुए, ओंकार प्रकट हुआ, तो ये सारे मंत्र ब्रह्मा जी से प्रकट हुए। तस्य उष्णीक आसीत लोमभ्य गायत्री ता त्वचा विभो तिष्टूपमांसात स्नुतः अनुष्ठुप जगति अस्थना प्रजापते। तत्पश्चात सर्वशक्तिमान प्रजापति के शरीर के रोमों से, शरीर के रोम जो होते हैं बाल छोटे छोटे, उन रोमों से उष्णिक अर्थात साहित्यिक अभिव्यक्ति की कला उत्पन्न हुई। साहित्यिक अभिव्यक्ति, लिटरेचर जो हम कई लोगों में जो लिखने की बहुत ज़्यादा कला होती है, कैसे लिखा जाए, लिखने के कई सारे नियम होते हैं। तो ये भी एक कला है जो कि हम देखते हैं व्यासदेव ने, जो कि भगवान के अवतार हैं, पूरी साहित्यों को लिख डाला इसी कला से। और उसके बाद में हम देखते हैं कैसे श्रील प्रभुपाद ने सारे शास्त्रों को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया। ये कला है, हाँ, उन्होंने अपनी इस कला को भगवान के लिए यूज़ किया। आजकल के डेट में लोग इस कला को नॉवल लिखने के लिए यूज़ करते हैं और बेस्ट सेलर नॉवल बनाना चाहते हैं, नोट कमाना चाहते हैं। तो हमेशा ध्यान रखना चाहिए जो भी हमें कला मिली है वो भगवान की सेवा में जाए, ना कि हमारी सेवा में, नहीं तो हमें दंड देना पड़ेगा। तो इस तरह से ये कला जो है साहित्यिक कला उत्पन्न हुई।
ब्रह्मा जी से। प्रमुख वैदिक मंत्र गायत्री जीवों के स्वामी के चमड़ी से उत्पन्न हुआ। त्रिष्टुम उनके मांस से, अनुपुष्ट अनुष्टुप उनकी शिलाओं से तथा जगती छंद उनकी हड्डियों से उत्पन्न हुआ। पंक्ति मंजाया पंक्ति रुत्पन्ना बृहति प्राण तो अभवत। पंक्ति श्लोक लिखने की कला का उदय अस्थि मंजा से हुआ और एक अन्य श्लोक बृहति लिखने की कला जीवों के स्वामी के प्राण से उत्पन्न हुई। तो ब्रह्मा जी ने ये सारी चीजें प्रकट करी, ध्यान रखिएगा, क्रिएट नहीं करी। स्पर्शः तस्य अभवत जीव स्वरः देह उदाहृत ऊष्माणम इंद्रियाणि आहु अंतस्था बलमात्मनः स्वरा सप्त विहारेण भवन्ति स्म प्रजापते। ब्रह्मा की आत्मा स्पर्श अक्षरों के रूप में, उनका शरीर स्वरों के रूप में, उनकी इंद्रियां ऊष्म अक्षरों के रूप में, उनका बल अंतःस्थ अक्षरों के रूप में और उनकी इंद्रिय कार्यकलाप संगति के संगीत के सप्त स्वरों के रूप में प्रकट हुए। तो हम सुनते हैं ये जितने भी संस्कृत के 13 स्वर हैं, 35 व्यंजन हैं, स्वर हैं, आ आ ई उ, व्यंजन हैं, क ख ग घ, ये सब चीजें धीरे धीरे ब्रह्मा जी ने प्रकट करी। सुर भी जो है, 7 सुर भी ब्रह्मा जी ने प्रकट किए। हाँ, तो प्रैक्टिकली सारी क्रिएशन यहाँ पर बताई जा रही है कि कैसे एक एक करके एक क्रिएशन संसार में आई। शब्द ब्रह्म, तो कई बार लोग कहते हैं कि मैन जो है पहले क्या थे, पाषाण युग था, पहले हम पत्थर मारते थे एक दूसरों को, पत्थर से चलाते थे और धीरे धीरे हम मनुष्य बने। बंदर थे, बंदर से हम धीरे धीरे समझे। शास्त्र ऐसा नहीं बताते हैं और साइंटिफिक रिसर्च भी ऐसा प्रूव नहीं कर पाती। इस बारे में बहुत डिटेल में चर्चा की जा चुकी है पहले भी कि कभी भी साइंटिफिक रिसर्च से साबित नहीं हो पाया कि बंदर से हम बने। ये जस्ट एक तरह का कंटेम्पलेशन करते हैं लोग, ऐसा सोचते हैं, स्पेकुलेशन करते हैं, अनुमान लगाते हैं, ये वास्तविक तथ्य नहीं है क्योंकि ये साइंटिफिकली प्रूव नहीं कर पाए हम लोग कभी भी। शास्त्र को पढ़ते हैं तो शास्त्रों में दिखता है कि ये सारी कलाएं डे वन से ब्रह्मा जी ने जनरेट करी। यानी कि संगीत की कला ऐसा नहीं है कि इंसान बाद में बंदर से धीरे धीरे जब मनुष्य बना तो उसने तारों को हिलाना शुरू किया, उसने सारे गामा गाना शुरू किया। ये तो संगीत की कला ब्रह्मा जी ने क्रिएशन के स्टार्टिंग में ही दे दी। हाँ, इस तरह से ये सारी चीजें जो हम सुन रहे हैं, ये अक्षरों का ज्ञान, ये सुरों का ज्ञान, ये सारी चीजें पहले से ही जनरेट हुई। संस्कृत जनरली सारी भाषाओं की जननी मानी जाती है और इसके सारे व्यंजन, सारे अक्षर ऑलरेडी ब्रह्मा जी यहाँ पर क्रिएट कर चुके हैं। तो इस प्रकार से ये सारी चीजें आई। शब्द ब्रह्मा आत्मनः तस्य व्यक्त अव्यक्त आत्मनः परः ब्रह्मा अवभाति विततः नाना शक्ति उपबृहत। ब्रह्मा दिव्य ध्वनि के रूप में भगवान के साकार स्वरूप हैं।
अतएव व्यक्त तथा अव्यक्त की धारणा से परे हैं। ब्रह्मा परम सत्य के पूर्ण रूप हैं और नानाविध शक्तियों में से समन्वित हैं। तो ब्रह्मा वास्तव में, Brahma is a very humble person I would say, क्योंकि सारे संसार को क्रिएट करने के बाद भी आपको कहीं ब्रह्मा जी दिखते नहीं है, है ना। कहीं पर भी एक आध जगह I think हमें एक आध मंदिर ब्रह्मा जी का दिखता है, अदरवाइज कहीं ब्रह्मा जी पिक्चर में नहीं आते। He just takes a very humble position. Brahma ji ने ही एक बार जन्म लिया, हरिदास ठाकुर बनकर हम सुनते हैं चैतन्य चरितामृत में, और तब भी वो बिल्कुल हम्बल बने रहे। तो such a powerful person and such a humble person. तो ब्रह्मा जी से हमें सीख मिलती है कैसे सारी ऑपुलेंस, सारा धन, सारा ज्ञान, he has unlimited brain. Brahma ji के ब्रेन के आगे किसी का ब्रेन नहीं है, फिर भी वो हमेशा हम्बल पोजीशन बना के रखते हैं और भगवान के दास के रूप में रहते हैं। हम देखते हैं श्रीमद् भागवत में एक बार उनसे गलती हो गई थी कि उन्होंने भगवान को पहचानने में गलती कर दी और वो भगवान को साधारण बालक समझ लिया। लेकिन उसके बाद में जो प्रेयर लिखते हैं वो एक अद्भुत प्रेयर है, आप कभी पढ़ेंगे। ब्रह्मा जी जो भगवान को क्षमा मांगते हैं भगवान से, और भगवान से बहुत ही अद्भुत प्रेयर करते हैं। ऐसा लगता है कि डेफिनेटली it's a mistake जो ब्रह्मा जी से हुई, and he is very elevated person. इतने बल होने के बाद, इतना ज्ञान, इतना रूप, इतना ऑपुलेंस होने के बाद भी कोई इतना साधारण रहे, ये सामान्य बात नहीं है। तो ब्रह्मा जो है नानाविध शक्तियों से समन्वित हैं, लेकिन क्योंकि उनके अंदर इतनी ह्यूमिलिटी है, भगवान के प्रति शरणागति है, इसलिए वो पूजनीय है। ऐसे व्यक्ति से कभी कोई गलती हो जाती है तो हमें उसको नजरअंदाज करना ही चाहिए, जैसा कि पहले हुआ। तो इस प्रकार से ये क्रिएशन अभी थोड़ी और चलेगी, ये अध्याय समाप्ति की ओर हम जा रहे हैं और धीरे धीरे बहुत ही रोचक कथा कर्दम मुनि और देवहूति की कथा के बारे में हम जल्दी स्टार्ट करेंगे। हरे कृष्णा। श्रील प्रभुपाद की जय, ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय।